अब जैसे अभी मैं एक katha सुन रहा था, तो एक बोलते एक व्यक्ति ने कुछ रेफरेंस देने के लिए bhaktmaal में ये katha प्रियादास जी ने दी है, किसी का रेफरेंस देने के लिए। तो बोलते एक भक्त थे, उन्होंने बड़ी कड़ी तपस्या करी और तपस्या के बाद वो जिस भी देवी देवता की तपस्या कर रहे थे, वो बोलते वो देवता उनके सामने प्रकट हो गए एक दिन, और उन्होंने बोला कि मांगो आप क्या मांगते हो, हम आपकी तपस्या से प्रसन्न हुए, आप एक बार मांग लो। अब उसने सोचा, जो भक्त थे, जो पंडित जी थे, कि भाई एक बार मांगने को बोला है तो क्या मांगे, तो वो भी बड़े चतुर थे। उन्होंने बोला मैं एक ही बार चाहता हूँ भाई, हम भी बड़े संतोषी Brahman हैं, हमें भी कोई ज़्यादा नहीं चाहिए, बस एक ही चाहिए। क्या चाहिए? बोले मैं जब जो सोचूं और चाहूं तब वो मुझे मिल जाए, बस ये एक बार दे दीजिए मुझे, हम बड़े संतोषी Brahman हैं, आप ऐसे हमें भी दो चार नहीं चाहिए, जब जो सोचूं तब वो हो जाए। अब कितने बार मांग लिए उन्होंने, अनगिनत, कोई गिनती नहीं है। तो बोलते जो देवी देवता होते हैं वो भी चतुर होते हैं, उन्हें भी पता है संसारिक बुद्धि कैसी होती है। उन्होंने कहा ठीक है महाराज जी, आपको ये वर दिया, आप जब जो सो-, सोचोगे वो आपको प्राप्त हो जाएगा, पर एक कंडीशन है, आप जब जो सोचोगे तब वो आपको प्राप्त होगा, पर आपके पड़ोसी को उससे दुगना प्राप्त होगा। आप जो सोचोगे वो मिलेगा, पर आपके पड़ोसी को उससे दुगना मिलेगा। हाँ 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 ठीक है ठीक है, हमें क्या, हमें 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 जो हम सोचेंगे मिलेगा ना, हाँ आपको मिलेगा। अब देवता लोग बुद्धि जानते हैं, मनुष्य बुद्धि कैसी है, वो उस समय समझ नहीं पाए। अच्छा घर आए, अब घर आए तो सोचा अरे क्या हम छोटे से झोपड़े में छप्पड़ में रहते हैं, हे भगवान ऐसा तो हो कम से कम कि हमारे पास कम से कम पक्का मकान हो, चाहे एक फ्लोर का ही हो, क्योंकि हम मियाँ बीवी रहते हैं, लेकिन पक्का मकान हो। बोलते एक फ्लोर का पक्का मकान यहाँ बना और पड़ोसी का दो फ्लोर का बन गया, क्योंकि पड़ोसी को दुगना देना है। अब कहते वो बाहर जाके उसने देखा, वो वो याद आई, उन्होंने बोला था कि पड़ोसी को दुगना मिलेगा। बोले यार ये तो बड़ी खराब बात है। अब, अब बुद्धि घूमने लगी कि भाई तपस्या तो हमने करी, इतने साल बैठे तो हम, सब कुछ हमने किया, और माल ये खा रहा है, हमें एक फ्लोर मिला, इसे दो फ्लोर मिला। खैर सोचा भाई हमारे को आने जाने में बड़ी दिक्कत होती है महाराज, कुछ ऐसा तो हो कि हमारे पास एक स्कूटर हो। एक स्कूटर सोचा महाराज, उसके दो स्कूटर। अब बड़ी और तकलीफ लगी कि इसके पर ये कहाँ से आ रहा हो, फिर ध्यान आया वो उन्होंने बोला था दुगना होगा, अब क्या करें। करते करते लंबी katha है, मैं आपको शॉर्ट में बताऊं। उन्होंने बोला कि अच्छा अब हमें इधर उधर जाना पड़ता है, ऐसा हो महाराज हमारे घर के बिल्कुल द्वार के सामने कुआं खुदवा दो। अब घर के द्वार के सामने कोई कुआं खुदवाता है कि बिल्कुल गेट के आगे कुआं? बोलते यहाँ कुआं एक हुआ, वहां दो कुएं हो गए। उसने कहा अब आएगा मजा इसको, कहाँ से निकलेगा कहाँ से जाएगा, इधर उधर से गिर जाएगा कुएं में। अब सावधानी से तो चलेगा ही जब उसे पता है मेरे आगे दो कुएं हैं। अब इससे भी बात नहीं बनी तो बोलते एक दिन उसने मांगा, अब ठाकुर जी हम पे ऐसी कृपा कर दो हमारी एक आंख फोड़ दो।
अपनी एक आँख फोड़े ही पड़ोसी हो गया अंधा। <laughs> तो बोलते अब अंधा हो गया और दो कुएँ सामने, अपने आप किसी दिन जाके गिरेगा मरेगा। आप समझ गए? तो बुद्धि हमारी कैसी है कि हम दूसरे का अहित सोच लेते हैं। अगर किसी का फायदा हो रहा है वो हमें बर्दाश्त नहीं होता कि अगर हमारे कारण किसी का हित होता है तो बड़ी अच्छी बात है, हमें क्या खराबी है इसमें, हमें खुश होना चाहिए, प्रसन्न होना चाहिए। मगर हम जलते हैं दूसरों से कि इसका क्यों हो रहा है, इसका क्यों हो रहा है। पर दुख दुखी पर सुख सुखी, ये वैष्णवों का एक मंत्र है। ऐसा होना चाहिए, दूसरे का दुख देख के हमें भी दुख लगे और दूसरे के सुख से हम प्रसन्न हो, ये वैष्णव स्वभाव होना चाहिए। ऐसा भौतिक स्वभाव नहीं कि मेरे पास है लेकिन उसके पास दो हैं तो हम उससे परेशान। अब देखो वो सारी तपस्या जो इतने साल करी वो करी, उसका अंत क्या निकला कि मेरी एक आंख फोड़ दो, <laughs> एक आंख अपनी फुड़वा ली, ये करके अंत मिला। ऐसा व्यक्ति कभी संतोष नहीं पा सकता। कहने को हम बोले हम बड़े संतोषी हैं, हम तो जी आराम से रहते हैं, हम तो bhajan करते हैं, हमें क्या चाहिए, हमारी तो कोई इच्छा नहीं, मुंह से बोलने की बातें हैं। संतोष तब होता है जब भीतर से होता है। ऐसा होता कब है? When we are not at peace. हम लोग मन से शांत नहीं है। ऊपर से तो सब कार्यकलाप चल रहे हैं, क्रियाएं तो सारी चल रही हैं, पर भीतर हमारे शांति नहीं है। क्योंकि मन जो है ना, ये ये मन बहुत बड़ा, मैंने कहा ना, ये दूसरा भगवान है। ये भाग रहा है इधर उधर इधर उधर इधर उधर। क्रियाएं तो आप bhajan की कर रहे हो पर मन नहीं लगा रहे हो। अब वो कबीरदास जी की बात ही आती है ना याद, कि ये तो सिमरन नहीं, कि मन आपका इधर उधर घूम रहा है और जुबान बस हिल रही है और हाथ बस हिल रहे हैं, लेकिन मन आपका इधर उधर भाग रहा है, तो शांति नहीं मिलेगी। इसीलिए अब जो हम कर रहे हैं और जो हम कर रहे हैं वो किस तरीके से करें, ये जो हम नियम पे चर्चा कर रहे हैं ना, इसका मेन रीजन चर्चा करने का यही है कि इसके द्वारा हमारा मन लगेगा, मन लगे, हमें समझ में आए कि हम जो कर रहे हैं वो हम क्यों कर रहे हैं, और जो हम करें वो मन से करें। हमारी बड़ी बुरी स्थिति है कि हम कर तो रहे हैं, क्रिया तो कर रहे हैं, पर मन और कुलचित हुए जा रहा है। जबकि मेरे हिसाब से the goal of goal is to have peace. आप जो गोल बना रहे हो उसका गोल है पीस, शांति। मैं कितनी बार कितने भक्तों को सब जानते होंगे, मैं सबसे पहले उनको यही बोलता हूं, आप पहले वो करो जिससे आपका मन शांत हो। पहले इधर भागना उधर, जहां शांति से बैठ के आप bhajan कर सको ना, पहले वो कार्य करो। आराम से बैठ के हम लोग टेंशन फ्री हो गए। हम अब लॉकडाउन में इधर जाएं उधर जाएं, वहां धाम जाएं, वहां टेंशन लगी रहे, वो निकलने नहीं दे रहे, वो गाड़ी खड़ी नहीं होने दे रहे, ये अरे आप आराम से बैठो, आपका घर ही vrindavan है, भगवान ने आपको विग्रह दे दी नहीं, आपको ठाकुर जी दे दिए, गिरिराज जी दे दिए, गौर निताई दे दिए, radha krishna सब आपके घर में है। आपके घर में मन आराम से बैठ, जहां बैठ के आराम से bhajan हो वो बहुत बढ़िया।
इसीलिए जब धाम भी जाते हैं तो मैं कितनी बार बोलता हूँ, जाओ तो ऐसे जाओ कि आज गए तो यहाँ कल आना है या परसों आना है, ताकि कम से कम एक आध दिन दो दिन वहां बैठ के आराम से bhajan तो करे। वो वाला जाना और आना मुझे समझ में नहीं आता कि सुबह सुबह फटाफट से गए और शाम को वहां से निकल गए, आधे से ज्यादा समय तो जाने और आने में निकल गया, और फिर वहां पे भी भागा दौड़ी, इधर गए उधर गए उधर गए, तुम आज की साधना भी खराब और आज की थकान से कल की साधना भी खराब, क्या फायदा हुआ? जब साधना ही नहीं हुई, मन को शांति नहीं मिली, तो क्या हुआ ये भागा दौड़ी से? एक माता जी ने सोचा भाई अब मैं एक नियम बनाती हूँ, मैं रोज सुबह मंदिर जाया करूंगी। उन्होंने एक सोचा, अब मंदिर रोज कितने बजे भी, रोज मंदिर तो बारह साढ़े बारह बंद हो जाते हैं, सुबह सुबह फटाफट से दस साढ़े दस मंदिर जाना है। अब दस साढ़े दस से पहले जल्दी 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 सब उठ के पहले सुबह अपनी भी साधना करनी, गायत्री करनी, ये करनी, फिर अपने पति का भी खाना बनाना, बच्चों का भी खाना बनाना, सब करके किसी तरीके से फटाफट से मैनेज करके भागा दौड़ी करके पहले तो यहीं पे इधर उधर लड़ाई खटपट घर पे ही शुरू हो गई, इससे बात उससे बात उससे, तुम्हें पता नहीं है मैंने नियम लिया है, मैंने मंदिर जाना है, ये करना वो करना, वो सब घर पे ही पहले तो एक आपकी जो शांति थी मन की, जो आप शांति से सुबह बैठ के bhajan करते थे, पहले वहां खत्म हो गया। वहां से निकले तो मंदिर में पार्किंग नहीं है, पार्किंग के लिए इधर उधर टें चौ टें चौ करके किसी तरीके से आपने जल्दी जल्दी भाई मेरे को इस समय इस आरती में पहुंचना है, यहाँ करना है, वहां आपका दूसरा खराब। फिर जी लाइन लगी हुई है, आप लाइन में लगे, वो लाइन आपको बड़ी दिक्कत दे रही है, पीछे वाला कोई गा रहा है या कुछ कर रहा है या बात कर रहा है या हल्का सा धक्का दे रहा है आपको, उस पर बहुत ज्यादा गुस्सा आ रही है, उसको झाड़ दिया, ये कर दिया। आगे गए तो हम पुजारी जी गए, पुजारी जी भी ये भी देखना, वो हमें जो ज्यादा थोड़े से पैसे दे दे बस उन्हीं को प्रसाद मिलेगा, ये होगा वो होगा, ये सब हम करके इतने कुलशित मन से आए। और है क्या नहीं, मैंने तो अपना नियम बनाया, रोज अपना आराम से सुबह एक घंटा मंदिर जाना है, मेरा अपना अच्छा पक्का नियम बने है। आपने क्या पाया है, क्या पाया पहले सोचो, आपकी बुद्धि कहाँ है? ये मंदिर जाना नियम बनाना गलत नहीं है, पर आपने मेन जो पॉइंट था कि आप मंदिर जा किस लिए रहे थे, मन की शांति के लिए, और भंग सबसे ज्यादा क्या हुई, मन की शांति। आप जब ऑल्टर में गए तो पहले आप अपने आप से पूछो कि आपका ध्यान ऑल्टर में था या आपका ध्यान पुजारी जी में था? आपका ध्यान लाइन में वो पीछे खड़े आगे खड़े की तरफ था या आपके भीतर ये उत्सुकता थी कि मैं कब अपने ठाकुर जी के दर्शन कर पाऊंगा? यही हमारी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि हम क्रियाएं तो कर रहे हैं मगर क्रियाओं को इतने बेढंगे मन से कर रहे हैं, इतने बेढंगे तरीके से कर रहे हैं, मन इतना कुलशित कर देते हैं कि सब करते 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 भी मिल कुछ नहीं रहा है, प्राप्ति कुछ नहीं हो रही। क्योंकि प्राप्ति क्या होनी थी, मन की शांति, यही मेन प्राप्त करने की वस्तु थी। मन भगवान में लग जाए, मन शांत हो जाए, वो भगवान की तरफ तो ध्यान नहीं है।
सब चीजें इधर, क्योंकि सुबह से ही नेगेटिविटी दिमाग में चल रही है तो नेगेटिव चीजों पे ही आपका दिमाग घुसेगा। इसने इसके साथ ये किया, इसने ऐसे किया, इसने वैसे किया, वो धक्का मारा, ये करा, इनका प्रशासन ठीक नहीं है, सही सही लगाते नहीं है, मंदिर वाले भी पता नहीं कैसे हैं, ये पता नहीं कैसे हैं, वहाँ गाड़ी वाले पता नहीं कैसे हैं, मेरे घर वाले पता नहीं कैसे हैं, इन्हें पता नहीं है मुझे मंदिर जाना है, इन्हें सुबह ही सब कुछ है। अरे माता जी शाम को चले जाते मंदिर, शांति तो बना के रखते इधर भी और उधर भी, मन तो शांत करते, पहले साधना में तो मन लगाते। जिनका मन साधना में लग गया फिर उन्हें उनके क्रियाएं जो होती हैं वो बड़े पॉलिश्ड तरीके से होती हैं। ऐसा नहीं कि ये करने लगे तो उतनी सब वहां पे उथल पुथल कर दी। सब प्रेम से अगर कार्य किया जाता है, किया जाता है, किया जाता है, और एक समय जिस समय हम जा सकते हैं उस समय आप चले गए तो आपका मन भी शांत रहेगा। और दूसरा, हम भी अपना फोकस करें पहले कि मेन फोकस मेरा मन की शांति थी। पीछे से भी ठाकुर जी के एक दर्शन हो गए, भक्त उसमें भी बड़ा प्रसन्न है कि मुझे दर्शन हो गए। ओ bankey bihari जी के बिल्कुल पीछे खड़ा, आगे खचाखच लोग चढ़े जा रहे हैं, चढ़े जा रहे हैं, लोग मर रहे हैं, मैं किसी तरीके से आगे पहुंच जाऊं, बस आगे पहुंच जाऊं, बस आगे पहुंच जाऊं। हजार दफा मना कर दी, यहाँ पे फोटो नहीं खींचनी, फिर भी कैमरा निकाल के मैं एक फोटो खींच के ही जाऊंगा, यहाँ से ये करूंगा वो करूंगा, मेरे को एक हार मिल जाए, मैं आगे पहुंच जाऊं। इतनी लड़ाई झगड़ा, और जो संत महात्मा सद्बुद्धि वाले भक्त बैठे वो बिल्कुल पीछे खड़े आराम से एक टकी दर्शन कर रहे हैं, आनंद हो रहा है उन्हें। वो कई भाग मर नहीं रहे हैं, बिल्कुल बढ़िया से दर्शन करे, आंख से आंखें मिल, जो सीढ़ियां चढ़ के पीछे bankey bihari जी के बढ़िया दर्शन होते हैं, एकदम सीधे वहां खड़े हो जाओ, क्योंकि होड़ तो सारी आगे की तरफ लगी हुई है, पीछे आराम से खड़े होकर दर्शन हो रहे हैं। बहुत बार, बहुत बार मैंने ये नोट किया, बड़े भक्तों को बहुत आनंद से पीछे दर्शन कर रहे हैं, आगे चकाचक मारा मारी लगी हुई है, ये लगी हुई है, वो लगी हुई है, पंडित जी को मैं पांच सौ रुपए दे दूं, मेरे को प्रसाद मिल जाए, ये कर दे, वो कर, कुछ नहीं, पीछे राम। सूरदास जी अंधे थे, दर्शन करने जाते थे, सारे दर्शन करके आते थे। अंधे व्यक्ति को भी भगवान दर्शन दे देते हैं, अंधे को भी। सूरदास जी की कथा से ये पता लगता है। एक दिन उनकी परीक्षा करने के लिए भगवान को कपड़े नहीं पहनाए, क्योंकि वो कपड़े बता देते थे आज भगवान ने ये कपड़े पहने। लोग बड़े हैरान होते थे, अंधा इन्हें कैसे पता। उन्होंने कहा आज तो एकदम नंगे, उन्होंने नंगे भगवान पे कविता बना दी। तब उन्हें समझ में आई इन्हें दर्शन होते हैं, अंधे को दर्शन हो जाते हैं, वो मन की शांति प्राप्त कर लेता है। हम दो आंखें लेके हमारा मन अशांत में घूमता रहता है। तो कमी किसमें है? कमी हमने आराम से बैठ के अपने और अपने ठाकुर जी के जब चिंतन करेंगे तो सब चीजें शांति से होंगी। भागा दौड़ी भागा दौड़ी भागा दौड़ी से कुछ नहीं मिलेगा। इतनी बारी हम लोग vrindavan जाते हैं, इतनी बारी करते हैं, सोच के जाएं, इस बारी जा रहे हैं बस राधा दामोदर जी बैठेंगे आराम से। इस बार गए कितनी, एक दो बार हम लोग गए ना, Radharaman जी बैठेंगे, बस बैठे Radharaman बैठे, दो दिन Radharaman, सुबह से शाम Radharaman बैठे, कितना आनंद आया। और यही जय, जयपुर में जाते कहीं नहीं, बस राधा Govind Dev Ji, बस सुबह भी राधा Govind Dev Ji, दोपहर को भी राधा Govind Dev Ji, मंगला भी Govind Dev Ji, शाम को भी वहां।
नहीं तो Govind Dev Ji, गोपीनाथ जी, बस आनंद यही इसी में। ये नहीं इधर भी भागो उधर भी भागो, ये भी कर लो वो भी कर लो, यहाँ भी हुआ है वहां भी हुआ है यहाँ भी हुआ है, तो परेड नहीं करनी। अगली बार आएंगे अगली बार ही वहां चले, अभी बस यहाँ मन लगने की बात है। जब मन लग गया ठाकुर जी से, तार मिल गई तो बस हो गया काम, हो गया काम हमारा। तो इस प्रकार से बहुत ध्यान रखें मन की शांति का। मेन अचीवमेंट हमारी यही है कि हमारा मन लग जाए।